So hi guys welcome my channel, मैं सूरज, आप देख रहे हैं के एस आई ट्यूटोरियल। और आज के ट्यूटोरियल में आपको एक ऐसे टिप्स के बारे में बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप जो कि स्टार्टिंग में आप व्यूज़ बहुत ही अच्छी तरह से कवर कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल को तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस तरह के वीडियोस काफ़ी सारे बनाता रहता हूँ, काफ़ी सारे मैं लाता रहता हूँ। तो आप जो है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोज़ को लाइक कीजिएगा, अगर वीडियोज़ पसंद आए तो इसको लाइक करिए और शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि उन जो बिगनर हैं जो स्टार्ट कर रहे हैं, अभी अभी यूट्यूब को स्टार्ट कर रहे हैं और वो ये सोच रहे हैं कि मुझे कुछ व्यूज़ आए, किस तरीके से व्यूज़ आए, तो आप वीडियोस के एंड तक बने रहिएगा। मैं आपको दो तीन तरीके बताने वाला हूँ, तीन तरीके आपको ऐसे बताने वाला हूँ। जो पहला तरीका है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से जो वीडियो को जो कि रैंक करवाते हैं, किस तरीके से वीडियो को जो कि टॉप पे लाया जाता है। आप मेरे बहुत सारे वीडियोज़ देखे होंगे जो जिसमें आपको जो है कि अच्छे अच्छे व्यूज़ कवर मिले होंगे और उसमें जो है कि सारे सारे वीडियोज़ अभी भी टॉप पे है। और मेरा जो चैनल है उसको स्टार्ट किए हुए ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, ठीक है। ये वन ईयर से टू ईयर के आसपास में हुआ है। आप, आपको नहीं ऐसा बिलीव होगा तो आप जाइएगा अबाउट सेक्शन में, आप चेक कर लीजिएगा कितना साल इसको हो गया। तो दो साल मुझे लगता है ऑलमोस्ट दो दो के आसपास में हुआ होगा, दो ढाई के आसपास में, उससे ज़्यादा ये इसका टाइम नहीं हुआ है। और आपको मालूम है कि अगर एक चैनल को ग्रो करना है यूट्यूब पे तो तीन साल मिनिमम आपको तीन साल देना ही होगा। जैसे कि मैं आपको ऑलरेडी बताता रहता हूँ कि मिनिमम अगर बेसिक यूज़र की हम बात करें, एक बिगनर की बात करें, स्टार्टर की बात करें, तीन साल लगते हैं। लेकिन अगर आप एफर्ट दिखाते हैं, बहुत ज़्यादा काम करते हैं, तो आपको डेफिनेटली बोल रहा हूँ वन ईयर में आप आसानी से ग्रो कर जाते हैं। लेकिन कुछ बातों का आपको ध्यान रखना होता है। तो मैं आपको बता दूँ कि यही सारी गलती मैं करता था स्टार्टिंग में, उसी को देखते हुए मैं आपको बताने वाला हूँ इस ट्यूटोरियल में कि शुरुआती में व्यूज़ आप कैसे कवर करेंगे। देखिए, शुरुआत में व्यूज़ को कवर करने के लिए सबसे आसान तरीका है कि आप जो है कि अपने वीडियोज़ को शेयर करें, ठीक है। लेकिन शेयर करने पे भी व्यूज़ नहीं आते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं, कमेंट करते हैं कि शेयर करता हूँ मैं अपने वीडियोज़ को, फेसबुक पे शेयर करता हूँ, इंस्टाग्राम पे शेयर करता हूँ, बहुत बहुत सो, सोशल मीडिया पे, जितने भी सोशल मीडिया ऑलमोस्ट सब पे शेयर करता हूँ, लेकिन व्यूज़ नहीं आते। तो यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्यों नहीं आते। देखिए, अगर आप जो है कि अपने सब्सक्राइबर को हाइड नहीं किए हैं, अगर आपने सब्सक्राइबर को हाइड नहीं करके रखा है तो डेफिनेटली ये आपका एक डिसएडवांटेज है। अगर आप स्टार्टर हैं तो आप हाइड कर दीजिए, अभी के अभी हाइड कर दीजिए अपने सब्सक्राइबर को। और डेफिनेटली अगर सौ हो, दो सौ हो, कितने भी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है यहाँ पे, लेकिन आप सब्सक्राइबर को हाइड कर दीजिए। पहला टिप्स यही है कि आप कभी भी यूज़ करें वीडियोस को, कभी भी चैनल बनाए तो आप स्टार्टिंग में ही अपने वीडियोस के सब्सक्राइबर को हाइड करिए। क्योंकि क्या होता है कि जो अदर जो कि यूट्यूबर होते हैं जो आपको देखना चाहते हैं, वो सोचते हैं कि आप उस तरह के, उस लेवल के, टॉप लेवल के जो कि कॉन्टेंट नहीं प्रोवाइड कर पाएँ, क्योंकि आपके पास सब्सक्राइबर नहीं है। उन्हें ये नहीं लगता है कि जो छोटे यूट्यूबर हैं वही बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर जाते हैं, और क्योंकि वो जेन्युइन तरीका बता देते हैं, इसलिए बताते हैं ताकि उन्हें लाइक्स मिले और वो ग्रो कर पाएँ, इसीलिए वो बताते हैं जेन्युइन तरीका, जो कि बड़े यूट्यूबर घुमा घुमा के बहुत सारी बातें बताते हैं, लेकिन उससे कोई फ़ायदा नहीं होता है, ठीक है। वो बड़ी वीडियो बना देंगे, बीस मिनट की बना देंगे, पच्चीस मिनट की बना देंगे, वो सब अर्निंग के लिए किया जाता है। लेकिन जो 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 टिप्स होता है, जो अगर हम बात करें जेन्युइन तरीका, वो जो है कि छोटे यूट्यूबर ही बताते हैं, क्योंकि उनको पता चल जाता है, बहुत सारे लोगों का वीडियोज़ वॉच किए होते हैं और बहुत सारी नॉलेज हो जाती है उनको धीरे धीरे, तो उनको पता चल जाता है कि यही जेन्युइन तरीका है, ठीक है। और उस चीज़ों को वो बड़े यूट्यूबर घुमाते रहते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि जो छोटे यूट्यूबर होते हैं बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं।
तो ऐसे में आपको करना क्या है कि अपने सब्सक्राइबर को हाइड करना है, टिप्स नंबर वन है। और टिप्स नंबर टू की हम बात करें तो आपको क्या करना है कि अपने वीडियोस को जितनी भी सोशल मीडिया है उन सब पे शेयर करना है, ठीक है। शेयर करना काफ़ी नहीं होगा अगर हम बात करें, लेकिन शेयर आपको करना है, एटलीस्ट तो शेयर करना ही है। अभी आपको जो कि शुरुआती के व्यूज़ है ना वो सौ दो सौ वो कवर हो पाएंगे, ठीक है। उसके बाद हम बात करें टिप्स नंबर थ्री की, तो आपको एक ब्लॉग तैयार करना है। ब्लॉग बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सोच रहे हैं कि ब्लॉग क्यों, ठीक है। ब्लॉग आपको इसलिए बोल रहा हूँ कि ब्लॉग आपको तैयार करने होंगे। अगर अगर आपके पास डोमेन अटैच करते हैं तो बहुत बेनिफिट होगा, लेकिन अगर आप डोमेन नहीं अटैच कर पा रहे हैं, बिगिनर है, स्टार्टर है, आपके पास नहीं है पैसा, तो आपको जो है कि एक सिंपल सा ब्लॉग स्पॉट पे जाके आपको ब्लॉग स्पॉट का एक डोमेन जो है कि वहाँ पे स्टार्ट करना है। सिंपली वहाँ पे स्टार्ट करने के बाद जो भी वीडियोस आप बना रहे हैं वो सारी वीडियोस को वहाँ पे एम्बेड करके वहाँ पे डालिए, ठीक है। एक टेम्पलेट, कस्टम टेम्पलेट यूज़ करिए, उसके बाद एम्बेड करके वहाँ पे डालिए। उसके बाद आप देखेंगे धीरे धीरे आपको ब्राउजर से जो आपको Traffic आएगी, आपको यूट्यूब से भले सर्च में ना आए कोई बात नहीं है यहाँ पे, लेकिन जो ब्राउजर से आपको सर्चेस में ये आपकी वीडियोस आने शुरू होंगी ना, वो बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होंगी और बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प देंगी, बहुत ज़्यादा आपके चैनल को ग्रो करने में मदद करेंगी। तो ये जो तीन तरीका मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये बहुत ही कारगर है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें ये लास्ट वन जो ब्राउज़र वाला मैं बता रहा हूँ ना, जो ब्लॉगिंग का, वो आप स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप डेफिनेटली अगर ब्लॉगिंग कर ले तो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, या फिर आप अपना एक वेबसाइट बना ले, वहाँ पे अपने वीडियोस को डालें और अच्छी तरीके से आर्टिकल लिखे, वो भी बेटर रहेगा। लेकिन सबसे बेटर यही रहेगा, मैं आपको बता रहा हूँ, एक स्टार्टर के लिए, एक बिगिनर के लिए जो शुरुआती व्यूज़ लाने चाहते हैं, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार कम से कम मिनिमम व्यूज़ जो है कि फोर्टी एट आवर्स में कवर करना चाहते हैं, तो ये तीनों टिप्स को आप फॉलो करें। और डेफिनेटली मैं आपको बता रहा हूँ, जो ब्लॉगिंग से जो व्यूज़ आते हैं ना, सबसे ज़्यादा कवर करते हैं, जो एक्सटर्नल व्यूज़ हम बोलते हैं, जिसको आपने देखा होगा जब वीडियो में आपने जो Traffic सोर्स आप सर्च करेंगे तो पता लगेगी। यूट्यूब में आप जाएंगे अपने क्रिएटर स्टूडियो में, आपको पता होगा जब चेक करते हैं तो आपको ये मालूम पड़ता है कि आप कहाँ से Traffic आ रही है, किधर से आ रही है, यूट्यूब से आ रही है कि ब्राउजर से आ रही है कि एक्सटर्नल आ रही है कि सजेस्टेड आ रही है, सब पता लगता है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि सबसे ज़्यादा जो व्यूज़ होती है ना, सबसे ज़्यादा वो ब्राउज़र की होती है। और कई बार जो है ना यूट्यूब की ज़्यादा व्यूज़ होती हैं, लेकिन यूट्यूब के व्यूज़ ज़्यादा होने का मतलब यही होता है कि वो बंदा जो है कि यूट्यूब की SEO बहुत अच्छे से कर रहा है, ठीक है। SEO बहुत इंपॉर्टेंट होता है। SEO जितना आप अच्छी तरह से करेंगे, जितना अच्छे से टैग्स लगाएंगे, टैग बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जितना अच्छे से टैग यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपका यूट्यूब में ज़्यादा सर्चेस में आएंगे। लेकिन अगर आपकी अगर ब्राउज़र से ज़्यादा आ रही है तो इसका मतलब फिक्स है कि या तो आप ब्राउज़र के जो टैग्स लगा रहे हैं वो बहुत अच्छे लगा रहे हैं, या फिर आप जो है कि ब्लॉगिंग से आप वो बंदा ब्लॉगिंग से वो Traffic ला रहा है एक्सटर्नल। इस तरीके से एक अलग Traffic मिलती है जो ब्राउज़र के थ्रू मिल जाती है। तो बहुत ही बेटर तरीका है ये, और एक्सटर्नल जो Traffic होती है सोशल मीडिया के माध्यम से आपको मिल जाएंगी। तो ये तीनों टिप्स को आपको फॉलो करना है और आपको डेफिनेटली मैं बोल रहा हूँ कि व्यूज़ बहुत ही आसानी से कवर होंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और बिगिनर है तो बहुत ही आसानी से जो है कि आप हज़ार दो हज़ार की रेंज तक पहुंच सकते हैं और बहुत ही ईजिली आप जो है कि आप चाहे यूट्यूब पे ग्रो कर सकते हैं। और जैसे जैसे व्यूज़ बढ़ेंगी वैसे वैसे अगर आपके कंटेंट काफ़ी अच्छे हैं तो सजेशन में जाएंगे, और सजेशन में जाएंगे तो बहुत ही ईजिली आप एक अच्छे यूट्यूबर्स बन सकते हैं। सो ये मेरा एक टिप्स था और मैं आने वाले ट्यूटोरियल में और भी नए नए टिप्स लाते रहूँगा। अगर ट्यूटोरियल पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। हम मिलेंगे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए बाय बाय।